Hello friends, welcome to my channel crack your competition with Anjali. Friends, आज की इस वीडियो में हम लोग हिंदी वर्णमाला से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, यदि आप C TET, UP TET, super TET या फिर किसी भी स्टेट के टेट की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो या फिर आप किसी भी शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल हो सकती है। फ्रेंड, इससे पहले मैंने सात वीडियो हिंदी हिंदी की प्रोवाइड कर दी। यदि आप लोगों ने उन वीडियोज़ को नहीं देखा है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्ले लिंक दिया हुआ है, वहाँ से सारे वीडियोज़ को देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इस टॉपिक से वर्ण हिंदी वर्णमाला टॉपिक से मैंने हंड्रेड प्लस क्वेश्चंस की सीरीज़ तैयार की है जो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। साथ ही आपसे रिक्वेस्ट है, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर अवश्य कीजिएगा और यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह से इंपॉर्टेंट वीडियोज, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लेकर आती रहती हूँ। चलिए फ्रेंड्स, फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, उच्चारण के आधार पर आ है ए, ओष्ठ बी, मूर्धन्य, सी तालव्य, डी कंठ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कंठ। उच्चारण के आधार पर जो आ का स्थान है वो है कंठ, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। फ्रेंड्स, जितने भी क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर लिए हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरे वीडियोज को लास्ट तक देखिएगा। क्वेश्चन नंबर टू है, या रा ला वा व्यंजनों को कहते हैं। ए स्पर्श व्यंजन, बी अन्तः स्थ व्यंजन, सी ऊष्म व्यंजन, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका right answer option number B हो जाएगा, अन्तः स्थ व्यंजन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में ऊष्म व्यंजन कौन से हैं? ए श श स ह, बी ता था दा धा, डी सी ता था डा ढा, डी चा छा जा झा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ऊष्म व्यंजन है श श स ह, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाप्राण ध्वनियाँ व्यंजन वर्ग में किससे संबंधित हैं? ए पहला दूसरा, बी दूसरा तीसरा, सी दूसरा चौथा, डी डी पहला चौथा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दूसरा और चौथा। यानी कि हर वर्ग में का वर्ग हो, चाहे चा वर्ग हो, चाहे ता वर्ग हो, टा वर्ग हो, कोई वर्ग हो, उसका जो दूसरा और चौथा वर्ण होता है वो हमारी महाप्राण ध्वनियाँ होती हैं। जैसे का के बाद खा आता है, गा के बाद घा, तो खा और घा हमारा महाप्राण ध्वनियाँ हैं। ऐसी चा के बाद जो छा और जा के बाद झा, यानी कि छा और झा जो होगा वो हमारी महाप्राण ध्वनियाँ हैं। कहने का तात्पर्य है कि हमारा जो वर्ग होता है, का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, जितने भी वर्ग होते हैं उनका दूसरा और चौथा जो अक्षर कहलाता है वो कहलाता है महाप्राण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से अर्धस्वर कहलाता है ए या वी रा सी बी मा सी रा डी ला। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए या। अर्धस्वर क्या कहलाता है? या ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। नो क्वेश्चन नंबर सिक्स है, प्रयत्न के आधार पर ला किस प्रकार की ध्वनि है? ए स्पर्श, पार्श्विक, प्रकंपित या फिर संघर्षशील। तो जो प्रयत्न के आधार पर ला है वो है एक पार्श्विक ध्वनि। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द अमात्रिक है? मतलब कहने का यह है कि किस शब्द में मात्रा का यूज नहीं हुआ है। तो ए है कारखाना, बी अमिताभ, सी कलरव, डी चहचहाना। तो एक कलरव जो शब्द है इसमें किसी भी मात्रा का यूज नहीं हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से महाप्राण वर्ण है। ए था, बी का, सी वा, डी चा। तो यहाँ पर महाप्राण कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा था। ता के बाद क्या आता है? था। मैंने अभी अभी ऊपर आप लोगों को बताया था कि महाप्राण ध्वनियाँ कौन सी होती हैं, जो जो हमारे वर्ग के दूसरे और चौथे अक्षर होते हैं। तो ये ता वर्ग का दूसरा अक्षर है था, ठीक है, हमारा ये महाप्राण वर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से दंत वर्ण है। ए या वी चा सी ता डी ओ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ता। कौन सा हो जाएगा? ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, इनमें से कौन सा वर्ण स्पर्श व्यंजन नहीं है? ए का, सी बी चा सी टा डी या। तो इसका right answer option number D होगा या। या जो है वो स्पर्श व्यंजन नहीं है। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं स्पर्श व्यंजन कौन से होते हैं, तो का से लेकर के आपके जो पच्चीस अक्षर होते हैं माँ तक, का से लेकर के जो पांचों वर्ग होते हैं, का वर्ग, चा वर्ग, टा वर्ग, ता वर्ग, जितने भी पांचों आपके वो होते हैं, हर वर्ग में पांच अक्षर होते हैं और उन पांचों को मिलाकर पचम पच्चीस होते हैं। तो आपके स्पर्श व्यंजन होते हैं पच्चीस, जिसमें या का स्थान नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। अगर आपको क्वेश्चन आ जाए कि स्पर्श व्यंजनों की संख्या कितनी है तो आप लोग क्या बताएंगे? पच्चीस। स्पर्श व्यंजनों की संख्या पच्चीस है, ठीक है, और हर वर्ग में पांच स्पर्श व्यंजन होते हैं, ठीक है, का वर्ग से लेकर के ता वर्ग तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी की स्पर्श, अघोष, महाप्राण, दंत व्यंजन ध्वनि है। फ्रेंड्स इसमें ऑप्शन गलत दिए हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कौन सा कौन सी ध्वनि अल्प प्राण है? ए खा, बी धा, सी था, डी डी ता। तो यहाँ पर अल्प प्राण पूछा है तो यहाँ पर अल्प प्राण हो जाएगी ता। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। खा, धा और था क्या है? ये महाप्राण ध्वनि है और ता यहाँ पर अल्प प्राण ध्वनि है, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी ध्वनि अंतःस्थ नहीं है? ए व, बी व, सी रा, डी या। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी वा। बा जो है वो अंतःस्थ व्यंजन नहीं है, ध्वनि नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, द ध्वनि का उच्चारण स्थान का आधार होता है तालव्य, दंत, कंठ, ओष्ठ्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दंत्य। द ध्वनि का उच्चारण स्थान क्या है? दन्त्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी शब्दकोश के अनुसार संतान, सकल, सचल, सक्षम शब्दों का सही क्रम है। तो इसका सही क्रम हमें बताना है, तो इसका सही क्रम हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी संतान, सकल, सक्षम और सचल। फ्रेंड्स, हिंदी शब्दकोश के हिसाब से हमारा ये वाला क्रम बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन, किस शब्द में ऋ स्वर नहीं है? कृपा, कृष्णा, दृष्टि या रिवाज। तो यहाँ पर ऋ ऋ सब स्वर कौन से, किस शब्द में नहीं है? तो यहाँ पर रिवाज में नहीं है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, किन ध्वनियों को अनुस्वार कहा जाता है? ए स्वर के बाद आने वाली नासिक ध्वनि, बी स्वतंत्र रूप से उच्चारित ध्वनियाँ, सी स्वर के साथ आने वाली ध्वनियाँ, डी व्यंजन के बाद आने वाली ध्वनियाँ। तो अनुस्वार किसे कहा जाता है फ्रेंड्स? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए स्वर के बाद आने वाली नासिक ध्वनि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ण शब्द का अर्थ नहीं होता है। ए रंग, बी आकाश, सी जाति, डी अक्षर। तो वर्ण शब्द का अर्थ कौन सा नहीं होता है? तो इसमें राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी आकाश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ण का मीन्स रंग भी होता है, वर्ण मीन्स जाति भी होता है, वर्ण मीन्स अक्षर भी होता है, ठीक है, आकाश नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्प प्राण ध्वनियों का समूह है, समूह कौन है? ए का खा गा, बी चा जा उ डी सी ता था ना, डी ता ठा ना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चा जा या। ये वाला जो है ये अल्प प्राण ध्वनियों का समूह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आई थिंक आपको मैंने अच्छे से समझा दिया होगा, आपको समझ आ गया होगा कि अल्प प्राण ध्वनियाँ क्या होती हैं और महाप्राण ध्वनियाँ क्या होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से मूर्धन्य ध्वनि नहीं है। ए टा, बी ठा, सी ढा, डी या। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी या। यहाँ जो है वो मूर्धन्य ध्वनि नहीं है, ये क्या है? नासिक ध्वनि है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओ औ किस प्रकार के वर्ण हैं? तालव्य, मूर्धन्य, दंतोष्ठ या कंठोष्ठ। तो ये है फ्रेंड्स कंठोष्ठ वर्ण। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। फ्रेंड्स वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, सारे के सारे क्वेश्चंस काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं आपके एग्जाम से की दृष्टि से। कंठोष्ठ वर्णमाला किसे कहते हैं? शब्द समूह को, बी वर्णों के संकलन को, सी शब्द गणना को, डी वर्णों के व्यवस्थित समूह को। तो कंठोष्ठ वर्णमाला किसे कहते हैं? वर्णों के व्यवस्थित समूह को कहते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी की श ध्वनि है मूर्धन्य, तालव्य, दंत या ओष्ठ्य। तो हिंदी की श ध्वनि है तालव्य, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अयोगवाह है? ए विसर्ग, बी महाप्राण, सी संयुक्त व्यंजन, डी अल्पप्राण। तो विसर्ग अयोगवाह होता है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला वर्णमाला में वर्ण हैं, यानी कि हिंदी वर्णमाला में कितने अक्षर हैं, कितने वर्ण हैं? पचास, बावन, चौवन, पचपन। तो हिंदी वर्णमाला में बावन वर्ण होते हैं, बावन अक्षर होते हैं, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से शब्द में ऋ की मात्रा का उपयोग हुआ है? क्रिया, वर्षा, रिपु, वृष्टि। तो यहाँ पर आप लोग आसानी से बता सकते हैं वृष्टि शब्द में ऋ की मात्रा का प्रयोग हुआ है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन पश्च स्वर है? ए आ, बी ए, सी छोटा आ, डी छोटी ई। तो बड़ा आ जो है वो एक पश्च स्वर है स्वर है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वर ध्वनि के प्रकार हैं। ए दीर्घ, बी लुप्त, सी ह्रस्व, डी उपर्युक्त तीनों। तो स्वर ध्वनि के प्रकार तीनों हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए ऐ वर्ण क्या कहलाते हैं? ए तालव्य, बी मूर्धन्य, सी कंठ, डी कंठ तालव्य। तो ये कहलाते हैं कंठ तालव्य वर्ण, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन स्वर नहीं है? छोटा आ, छोटा ऊ, छोटा ए, यहाँ। तो यहाँ पर आसानी से आप लोग को पता ही होगा कि यहाँ जो है वो एक स्वर नहीं है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छा वर्ण किसके योग से बना है? का प्लस छा, का प्लस चा, का प्लस शा, का प्लस शा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी वाला होगा, का प्लस शा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से ओष्ठ ध्वनि है। ए ला, बी रा, सी सा, डी पा। तो इसका right answer option number D होगा पा। ओष्ठ ध्वनि क्या होती है फ्रेंड्स? ओष्ठ ध्वनि वो होती है जिसको बोलने में दोनों होठों का प्रयोग होता है। पा को हम जब बोलते हैं दोनों होठ आपस में मिलते हैं, तो जहाँ पर जिस वर्ण में दोनों होठ आपस में मिलते हैं वहाँ पर जो है ओष्ठ ध्वनि होती है। तो पा जब हम लोग पा की आवाज़ निकालते हैं तो दोनों होठ आपस में मिलते हैं, इसलिए जो पा है वो ओष्ठ ध्वनि है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, निम्नलिखित में से उच्चारण स्थान के आधार पर मूर्धन्य व्यंजन बताइए। ए का, गा, घा, जी, वा, जा, झा, सी आ, सी, डा, टा, डी, पा, फा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, डा और टा जो है मूर्धन्य व्यंजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञ वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? जा प्लस जा, जा प्लस या, जा प्लस धा, जा प्लस या। तो ज्ञ वर्ण बना है जा प्लस या के मेल से। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। जा और या को जब हम जोड़ेंगे तो ज्ञा बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छा ध्वनि किसके अंतर्गत आती है? ए मूल स्वर, बी घोष वर्ण, सी संयुक्त वर्ण, डी तालव्य। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी संयुक्त वर्ण। जब दो व्यंजन को मिलाकर के एक व्यंजन बनता है तो वहाँ पर जो वर्ण होता है वो संयुक्त वर्ण या संयुक्त अक्षर कहलाता है। तो छा बनता है का प्लस छा मिल करके, यानी कि दो व्यंजनों को यहाँ पर मिला करके छा का निर्माण हुआ है, इसलिए यहाँ पर ये संयुक्त वर्ण होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, का खा जा, का खा गा जा फा ध्वनियाँ किसकी हैं? ए संस्कृत की, बी अरबी फारसी की, सी अंग्रेजी की, डी दक्षिण भाषा की। तो इसका right answer option number B होगा अरबी फारसी की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वरों की सहायता से उच्चारित वर्ण को कहते हैं। ए व्यंजन, बी स्वर, सी शब्द, डी अर्थ। तो स्वरों की सहायता से जो वर्ण उच्चारित होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें व्यंजन कहते हैं। ऑप्शन नंबर आ इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घर्षण से उच्चारित व्यंजन है। ए स्पर्श, बी ऊष्म, सी अंतस्थ, डी उक्त सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ऊष्म। ऊष्म व्यंजन जो है वो घर्षण से उच्चारित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विसर्ग से बना हुआ शब्द कौन सा है? ए निष्प्रह, बी थोड़ा सा, सी अंगूर, डी चांद। तो यहाँ पर आपको जो ए वाला शब्द है वो आपको दिख रहा होगा, निष्प्रह में नी के बाद विसर्ग लगा हुआ है, यहाँ पर विसर्ग का प्रयोग हुआ है, तो इसलिए यहाँ पर निस्पर्ग स्पृह जो है वो विसर्ग से बना हुआ शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ण का सांकेतिक लिखित रूप है। ए लिपि, बी शैली, सी भाषा, डी वर्णमाला। तो इसका right answer option number A हो जाएगा लिपि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, भाषा की सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो भाषा की सबसे छोटी जो इकाई है वो कौन सी है? शब्द, व्यंजन, स्वर या वर्ण। तो भाषा की जो सबसे छोटी इकाई है वो होती है वर्ण। ऑप्शन नंबर जो डी है हमारा वो सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित वर्गों वर्गों में से कौन सा वर्ग मूर्धन्य ध्वनियों का है? ए चा छा जा झा, बी टा ठा डा ढा, सी पा फा बा भा, डी ता था दा धा। तो यहाँ पर मूर्धन्य वर्ण कौन से हैं? तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा टा ठा डा ढा। ये हमारा होता है मूर्धन्य ध्वनियाँ, ठीक है। टा वर्ग जो है वो मूर्धन्य ध्वनियाँ होती हैं, पा वर्ग जो है वो होती हैं ओष्ठ ध्वनियाँ, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न ध्वनियों में कौन सी ध्वनि दंत्योष्ठ है? ए ता था, बी फा, सी मा, डी वा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वा। वा जो है वो कौन सी कौन सी ध्वनि है? दंत्योष्ठ, यानी कि ये दांतों और ओष्ठों के मेल से होती है, ठीक है। ये हो गई हमारी दंत्योष्ठ ध्वनि, ठीक है, वा, ठीक है। और जो हमारी दंत दंत ध्वनियाँ होती हैं वो कौन सी होती हैं? जो दो दांतों के मेल से बनती हैं, जैसे चा, छा, जा, झा, या, ठीक है, ये हमारी कहलाती हैं दंत ध्वनियाँ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा स्वर समृद्ध स्वर है? ए बड़ा आ, बी औ, सी छोटी ई, डी ए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी छोटी ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी है? ए बत्तीस, बी तैंतीस, सी चौंतीस, डी पैंतीस। तो इसका right answer option number B होगा तैंतीस। हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या होती है तैंतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, च और छा वर्ण का उच्चारण स्थान कौन सा है? ए तालु, बी मूर्धा, सी ओष्ठ, डी कंठ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए तालु। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से ओ उच्चारण स्थल कौन सा है? ओ का उच्चारण स्थल कौन सा है? ए दंत, बी मूर्धा, सी कंठ, डी कंठ ओष्ठ। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कंठ ओष्ठ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी शब्दकोश में छा का क्रम किस वर्ण के बाद आता है? का, छा, त्रा, ज्ञा। तो छा का जो क्रम आता है वो किसके बाद आता है फ्रेंड्स? तो हिंदी शब्दकोश के हिसाब से पूछा है तो वो आएगा ऑप्शन नंबर ए का के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में किस शब्द के द्वित व्यंजन हैं? ए पुनः, बी इलाहाबाद, सी पक्का, डी उत्साह। तो इसका right answer option number C होगा पक्का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा घोष वर्ण है? ए खा, बी चा, सी मा, डी छा। तो यहाँ पर घोष वर्ण होगा आपका माँ। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या है? ए आठ, बी नौ, सी ग्यारह, डी चार। तो हिंदी वर्णमाला में स्वरों की संख्या कितनी होती है? ग्यारह होती है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुनासिक व्यंजन कौन से होते हैं? वर्ग के प्रथमाक्षर, वर्ग के तृतीयाक्षर, वर्ग से के चतुर्थाक्षर या वर्ग के पंचमाक्षर। तो इसका right answer option number D होगा, वर्ग के पंचमाक्षर, यानी कि वर्गों जो का वर्ग है, चा वर्ग है, टा वर्ग है, ता वर्ग है, इन वर्गों के जो पांचवें अक्षर नंबर के अक्षर होते हैं, जैसे का, खा, गा, घा, णा, ठीक है, तो जो णा वर्ण होगा वो हमारा कौन सा होगा? अनुनासिक व्यंजन होगा, ठीक है। हर वर्ग का पांचवा अक्षर जो है वो अनुनासिक व्यंजन होता है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुनासिक का संबंध होता है ए केवल नाक से, बी केवल मुंह से, सी नाक और मुंह दोनों से, डी इनमें से कोई नहीं। तो अनुनासिक का संबंध नाक और मुंह दोनों से होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, या रा ला वा किस वर्ग के व्यंजन है? ए तालव्य, बी ऊष्म, सी अंतःस्थ, डी शोष्ठ। तो इसका right answer option number C होगा अन्तःस्थ व्यंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक संयुक्त व्यंजन नहीं है? फ्रेंड्स, मैंने आपको ऊपर ही बता दिया था कि संयुक्त व्यंजन कौन से होते हैं। संयुक्त व्यंजन वो होते हैं जो दो वर्णों के मेल से बनते हैं, लेकिन यहाँ पर हमें बताना है संयुक्त व्यंजन नहीं है। तो यहाँ पर संयुक्त व्यंजन कौन सा नहीं है? तो इस राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी शाह। शाह जो है वो एक संयुक्त व्यंजन नहीं है। छा का और शाह मिलकर बनता है त्रा बनता है ता और रा मिलके, और ज्ञा बनता है ज और या मिलके। तो इन दो तीन अक्षर छा त्रा ज्ञा में दो व्यंजनों का यूज हुआ है, इसलिए ये संयुक्त व्यंजन है और शाह एक संयुक्त व्यंजन नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छा ध्वनि का उच्चारण स्थान है ए दंत, बी ओष्ठ, सी तालव्य, डी वर्ष। तो इसका right answer option number C होगा तालव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी भाषा में वे कौन सी ध्वनियाँ हैं जो स्वतंत्र रूप से बोली जाती हैं? स्वर, व्यंजन, वर्ण, अक्षर। तो जो हिंदी भाषा में स्वर होते हैं वो स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त को छोड़कर हिंदी में वर्णों की संख्या है ए छत्तीस, बी चवालीस, सी अड़तालीस, डी तिरपन। तो अगर संयुक्त व्यंजनों को, संयुक्त वर्णों को छोड़ दिया जाए तो हमारे पास हिंदी में अड़तालीस वर्ण बचते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी महाप्राण ध्वनियाँ हैं? आप लोग समझ ही गए होंगे इनमें से कौन सी महाप्राण ध्वनियाँ होगी। खा हो जाएगी ऑप्शन नंबर बी, यानी कि का के जो का वर्ग का जो दूसरा अक्षर होगा वो खा, खा जो होगा वो हमारी महाप्राण ध्वनि होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचानन शब्द में अनुस्वार किस ध्वनि के स्थान पर प्रयुक्त किया गया? ए ड़ा, बी या, सी ना, डी ना। तो इसका right answer option number B होगा या। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। फ्रेंड्स, इससे आगे के क्वेश्चंस को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज मैं अपलोड करती हूँ वो सब आपको मिल सकें। और इससे आगे की वीडियो को देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।